खादिर साहब ने भी अपने मुकाम पर बहुत पहले भुखते भुखी है और दीगर बड़े-बड़े उल्माओं निशाद भुखते भुखी होगी बरेली मर्तबे फिकर से भी जिदाबे शती है ज्योबंगी से भी आये बगरा बगरा तब आपके सामने हदीस जो दलील पक जब तक के जमीन आस्मान पैदा हुए रमदान की पहड़ी राद तो चांड ग्रहन में आएगा पन्रादी रमदान को सूरद ग्रहन में आएगा और जबसे अल्ला ने जमीन आस्मान को पैदा किये हैं ऐसा नहीं हुआ अब इस हदीस को लेकर लोग अखिदा बनाए है कि जो पहड़ी आ जाएंगे तो चांड और सूरद ग्रहन होगा इस हदीस को लेकर अखिदा बाएगा आएगे घैस सहा के अब आएगे पहले तो शम्स अल्हक्त अजीम आबादी सहाब ने अत्तारी अल्मगनी में इस हदीस के रादी के मुतालिख बहस की है और दोनों हदीस के रादी जैसे के अमर बिन शम्र को जाईब खरार दिया है इस बैस में नहीं जाना है मुख्वरा दे रहा हूं आगे एप ठोज बात आपके सामने रख देंगे बुखारी शरीश से पहले तो इस हदीस के रादी को अल्मगों जाईब खरार दिया है अब दुसरी तरफ आ तीना हदीसे हैं आपके सामने हैं वैसे को मुस्लिम सेईत में दिया है लो भी आप देख सकते हैं खज़ता से आशा सिभिकर रजिया लाँ नहीं से रिवायत है रजिया रख से रिवायत है कि रसूला सुट्र में इसार फर्मातिया बदूस असलम इन श्वड़ बातिया अ आमाते हैं रसुलना सुल्शलम आई लोगों जो एक गयर सहा की हदीश को लेकर अकीदा बनाए है कि महदी जब आएंगे तो सूर जो चान गहन करेगा रम्दान की पहले और पन्रवी तारीखों इसको महदी की आलामत बयान करते हुए इस पर अकीदा लेकर बनाएगे कि जब कोई सच्चा महदी आएगा कोई निशाने वाद निशानी वाक्षे में जाहिए हो जाएगी अरे बुखारी शरीफ की अधीश में रसुलना सल्लम से रिवायत आई है अल्ला के रसूलने रिशात फर्माते है बेशच सूरज और चान सूरज और चान अल्ला की निशानियों में से एक निशानिक है ये दोनों किसी की मौत और और किसी की हायात पर ग्रान में नहीं आते रसूलना सल्लम के फर्दम ने अन्जमन करे विसाल हुआ सूरज और लोगों ने कहा कि आपके फर्दम के विसाल के वज़े से रस्वा हुआ है रसुलल्द भाए कि ये लोग कल के दिन मेंधी के तालुक से ये ना गए इसलिए मेंबर पुचा गए और सामयों इनना शम्स और अबर हा, बेशक शम्स और खबर, अल्ला की आयतों में से एक आयत है, निशानियों में से एक निशानिय है, ये दोनों किसी की मौत और ख्यात पर डाल नहीं करते हैं। महदी की बेस्थ के वक्त, मष्रिफ और मगरिफ और अरफ के अंदर जल्जल्य होंगें। जल्जल्य होंगें। चलें। एक शक्राइश की इसकना महदी होगा जो मेरे और आसे होगा। और जब इक्तिलार हो जाएगा और जब जल्जले आएंगे तो उस वक्त पर उनका जहूर होगा। हदीथ मुस्नाद एहमद बिनहंबल में आई है। हदीथ तो बहुत आई है। अप्रा तैखीक की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्यालें। पहली पेशन को यह बताई रही है कि महदी का जोर उस वक्त होगा। जबके उम्द मुहमदिया में बहुत सारे फिर्खे हो जाएंगे। बहुत सारे फिर्खे हो जाएंगे। उस वक्त महदी का दोर होगा। अब फिर्खों को पकड़ कर बात करते हैं। अब याब यह ना समझना। आज पौम महदविया, बरेलवी, दियोबंदी, एहलِ حदीथ, वगया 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 फिर्खे आगए हैं। आज फिर्खे बटे हैं। यह ना समझना। अरे यह तो हुदूर ﷺ की विसाल की 400 सान बादी हो गए थे। आएं। अब्दुल्खादर जिलानी रहमतुल्लाय अले की किताब हुनियादु तालिबी में। सफा नम्मर 177 में दिल्ली में छबीवी किताब है। परमाते हैं। तमाम 73 फिर्खों में से। खौरिश, मुतदिला, मर्जिया, शिया, वगएरा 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 सेखे हैं। तमाम 73 फिर्खों में से। तो मालूम हुआ अब्दुल्खादर जिलानी रहमतुल्लाय अले के जमाने में। महदी माहुद के बेसत से 400 साल पहले ही तिर्खे बने। ये पहला हिस्ता था। अगला हिस्ता था। अगला हिस्ता क्या है? जलजले होंगे। महिदी माहुद अश्रादर जिलानी की सच्चाईग व लगएरा व ताला ने क्या खुब पजीखे से आयां किया है। उठाए जॉन्पुर नामा बाव नमर एक में। महिदी माहुद अश्रादर जिलानी किया। नौसो एक में। अरब में। कावद इल्ला के सामने। नौसो तीन में। अहमद अबाद में। नौसो पांच में। गुजराद बर्ली में। वैसे तो बहुत मुकामा अपने आपको महिदी जाहिद करें। लेकिन तीन दावे खास हैं। इन दावे खास हैं। अब चारे नौसो पांच इजिनी में क्या हुआ था। अब लोग तारीख पढ़ती हैं। जलजले यकीनी एक अलामत हैं। लेकिन और आपको पीछे तो पढ़ताओ। चार्सो पांच सो साल पीछे तो जाओ। तो मालूब होगा क्या महिदी माउद्य सब्सक्राम के जमाने में जलजले आए हैं ये नहीं आए। तरह जौनपुल कबाबर में एक में इर्शाद है। परमाते हैं। तुर्फ तरह के दराम असरा जलजला आए अधीम बदीदा मत। इमारत अहले ये शहर अजारा मुस्तजाओं जमीन जेर जमीन रिख फरमाते हैं। तुर्फ ये के उस मुद्द में नौसो पांच घ्री में इतना बार जलजला आया। पर आए आए अगे अगे हैं। तारीक दाओनी पर लिखावा हैं। पुर्माते हैं। के उस मुद्द में और जममाते हैं । कि नव सो पांच में सिकंदर नोधी के जमाने में जो दर्जल आ रहे था, वो आदम अले सलाम से लेकर नव सो पांच तरीदर को ऐसा दर्जल आ ही नहीं है। वान अलाव। तारीख में लिखा है अब तारीख फरिष्टा में जिल नमर एक सफा नमर पांच सो फाइफ वाटिवटि फोर में फाइफ वाटिवड यू पी में छपी हुए उत्तरप्रदेश में परमाते हैं 901-911 हिजली में इतुआर के दिन बाहे सफर की तीसरी तारीक को आगराग में बगाज जलजला आया और उसी दिन हिंदुस्तान के अक्सर शहरों में भी जलजला आया तो मालूम यह हुआ नौसो पांच में भी जलजला आया है नौसो ग्यारा ने भी आया दावव मुपत जब किया इमामुना महिदियमाओ अले कि अनाल महिदी सब्सक्राइब मुपत जब कहा नौसो पांच में यह खली जलजले को नाजिब करकर बता दिया कि यह सज्याद मुहम्मद जोहन पुरी है तकी महिदियमाओ है जब आपको विसाल हुआ नौसो दस में नौसो ग्यारा में जलजले किये और बठा जिया और लोगों देखो वो जो अधियादी मेरे पांच आया है वो सच्चा में दी गए तो दूसरी तैखीद सल्जलों के मुतालेख साफ हो गई अब कोई तैखीद करने की जरूरत ही नहीं है नौसो ग्यारा नौसो पांच सल्जले बगए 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 चले तैखीद नमर तीन देखते हैं सुफियानी का खुरूज। सुफियानी का खुरूज। किसी हदीश सिहासिता में उसका जिकर इमान मेरी मौद अले सलातों सलाम के साथ रहीं आया है और इसके साथ साथ खलामा इबन हजम ने अलफजल में जिनमा एक में सफा नंबर 149 वन थति नाई में कहा है कि जिस तरह नसारा का इंतिजार जो अबन की तरफ देखते हैं और बहरम हमावन का इंतिजार करते हैं ये सब बातिल है उसी तरह सुफियाली का खुरूज की बातिल है तो याद रखें एक बात याद रखें जब कोई शक्स इमाम मेहिदी के मुटाले सुफियाली की ताम से करता है उसे इतना के दे सुफिया निगा खुरूश आए दे सुनत्वर जमान के आपाया से नहीं है इपने हजम सहाब ने उसको बंद कर दिया कि सुफिया निगा खुरूश देते हैं काले जंडे अब अक्सम लोग इस बैस में पढ़ते हैं काले जंडे महिदिय माउन्त अ तक्रीर हमने अलमा डॉक्टर ताहरुल खादितात के जवाद में यूट्यूब पर डाल दी है उसी को आपके सामने समझाने के लिए और अगीदे की मदभूती के लिए रख रहा हूं अब जो अगीदों आया है काली जंडियों का जहूर उसके तालुक से इपने माजा में ज जिल्द नमबर 6, सफा नमबर 214, 214 में हर्रत अबु हुरेरा रभी नहीं से रवायत है के रतुलूल्ला सुनल्ला हुले सलम् फर्माते हैं पर्माया इजा अखबलत अर्राया तु असूदू फा आखिरुम और फरसा फा इन्ना दौलतकुम निन्हुम पर्माया जब काले चन्ने सामने आए हैं उस वकट फार्सियों की और करें फार्सियों की बदर्द श्रो करो क्योंकि तुम्हारे रίο हुखोली से इसके तालब से इरशारत अजहें आगे अल्लमाया इबन कसीर अल्लमा इबने कसीर साथ जो गैर मुखलिदीन के जयद इमाम माने गए हैं अल्लमा इबने कसीर अल्लमा इबने कसीर अल्हादिर इल्फतावा ने जो इमाम जलाल इदिन स्यूती साथ की फतावा की किताब है लिख लें जिन नमर दो सफ़ा नमर 57 में है फरमाया एक खौम मश्रिख की जानिब से आएगी उनके साथ काले जंडे होंगे इस अबारत में बनी अबास की खिलाफत की तरफ इशारा है और यह इस अमर पे भी जाला रख करती है कि महिदी के महिदी के महिदी अलेह सिलां से खिलाफत बनी अबास के घुजर जाने के बाद आएँगे यानि काली जन्यों का तालुख खिलाफ़त बनी अबासी से महिदिया महिदी जिलासाथ के लात लगारेख Tellman Ready गे जिल्द नम्रे, सभा नम्र 314, 376 में मदबवा दिल्ली में फर्माते हैं, खबरदार यह खुरुचु बनी अभासी बालम आयन स्या फर्माते हैं, खबर दिया है रसुल आप। ने हमें खबर दिया है रसुल आप भरुच के मुतालिफ काले जंडियों के साथ. महदी का नहींगा बनिया पासी के साथ काले जंडिया आएंगे महदी माउग गले सलाम से नहीं आएंगे अब जो द्योगमंदी बैदिया है अगर कोई है वो भी सुन ले शाव अलियुल्ला महदी से देहली साथ इजालतुलकफा में जिल्लमर एक सफा नंबर 366 में हम्धि वहाँ से किताब हैं हरीद के लाए हैं हम्धि वहाँ के दो हुसीहों से घुस्टबु किये हैं उग्या साथ रहे हैं करो देर दो साल पहले की बाती वहाँ वहीं से किताब लाए हैं श्राइधूे। ज्राइधू ज्राइधू जौन श्राइधू ज्राइधू आपिए मायदी अल्दी के दोन जाएंगे जाएंगे अपने आखिदे को आप पुटा करो के लिमाओं ने कहे दिया बनी अभासी की हकुमत जाने के बाद महदी आएंगे अरे तुम क्या काली जंडियों के पास पड़े हो, क्या काली जंडियों पर तुम पुस्तरू कर रहे हो अरे ये महधी आया था कल्मे लाय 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 के झंदा देकर ये महधी आया है रसुल्ला के सुनतों को जिन्दा करने के लिए अभर। ये महदी आया था अवलिया के मधग को अताला करने के लिए। ये महदी आया है खुर्ण को खोल खोल कर बयान करने के लिये। मेज़ु मुझमाओ भलाग भी उसलाम की शान आप भीकाट लुवाइखावां हिस्मु कर लिए अब अगली शान अग्ली कि और अक्सल नौ भा रखेंगे के मुझमाओ भलात भीकाट भी जान कि अपने दबाने अफदस से इर्शाद फर्माते हैं आरभ वो अरभी है उसका माणा में आरभी में लो मेहिठी मदीने में आएगा वो मदीने को लेकर मदीने मुनवरा लेजे framework imposs continued मदीना भी अरबी में लो मदीना भी अरबी में उसका माना लो तुमको समझ में आएगा कि मदीना है क्या वो यसरव है यह मदीना है जो हैदरबाद को मदीना कहा जाता है दीगर शहरों को मदीना कहा जाता है रसुल मेंबर पर खःए और कहा कि ये यसरव है यसरव है यसरव है आज ये उसी गुष्टब हुआएगी चले अरब पर जो अभीज़ आई है अबुताउट पर इन्मिती बगाइर के हदीश है फर्माई रसुल अगर्म सुलिए लिल्हा अले सलम ने इसमिल्दार मुखिन लात अगव जुनिया हट्टा यमिनुक अरवा रजुरोल मिन आहले बैती हुआती इसमों को इसमी परमाया वसुन एकर ने जुनिया खतम नहोगी यहां तके अरब का मालिक वो शक्स होगा जो मेरे अहले बैत और मेरा हमनाव होगा जो मेरे अहले बैत करी एक देखिए ना मेरी माउग नुद ऐसिस विसके मेरा नाम का मि मेहडी माउक किये चो बहुत सारे हादिश में आगे है जो बहुत सारे हादिश में वायरिड हुई है अब इस हदीश में आप देखे क्या लिखा हूआ है जिसका नाम मेरा नाम होगा जिसका नाम मेरा नाम होगा वो अरब पर हुकुमत करेगा वो अरब पर हुकुमत करेगा इसमें वालिदयन का नाम भी मेरे वालिदयन के नाम की तरह होगा नहीं लिखा हुआ है पहस ही नहीं है इस हदित में फिर भी आप अपने लोगों के लिए पहस कर रहे हैं ओल्माओं की तसानिश से लेकर आपके दील की तशक्तितेलिए लिए बहस को आगे बड़ा वैवालिष है वैसे तो ओल्माओंने एगी जूम्ले पर रग कर दिया है कि महिदी के अलामत यह है कि उसका नाम, रसुल्ला का नाम, उसके वालिदेन का नाम भी रसुल्ला जो वालिदेन के नाम की तरह होना है, इस हदीस में वो जिकर नहीं हुआ, तो इस हदीस पर पहस भी नहीं होगी, लेकिन ति भी आपके सामय आप देते हैं, चलें, मुस्लिम पूछा या रसुल ल्लाव सल्ल लाहु आले हुश्वागेंगे लोग गज्जाल से धरकर पहाड़ों में भागेंगे उन से उन में शरीक से पूछा गया पूछा या रसुल ल्लाव सल्ल लाहु आले हुश्वागेंगे जहां है वही होगा अरे यह तुंहां ऊजिए और नियुक्त तुम जजीर आरब में जियाद करो अब और रिवायत में अल्ल्भा रसून रहे हैं कि अरब और जजिर अरब, और गार्ण लकाद होने यार्द तरिके से इर्शाद रहा, अरब का माना जजिर अरब का माना नहीं होता lit. जजिर अरब का मगरिब में जमीन का खसना और जजीरे अरब में जमीन का खसना अब यह जजीरे अरब और वो इमाम मेधी की अधीश जो आई है क्या है हत्ता यमलिक अरवा यहां पर जजीरे अपने नहीं बरुआ है दीया है कोई आलिवा ने हुट्टबी यहां ज़िया हु़िए लफ्स Лव्ज की बात हो गए है। जजीरे आपने सुना इमाम मेधी जजीरे जहां सुना वहां पर जजीरे की बात हो रहे हैacas अब देखें तो सहीं कि विर अरब है कोंगे इढ़ाइए उठाया है मुल्ला अलीखारी की किताब उठाये उसमें मुल्ला अलीखारी सहाब ने औरसके साथ साथ आयागन against धाया हां जिद्यत्र truth में और मुल्ला अलीखारी ने इन दोनों के मतालिक को है मुल्न अलिकाली ने शर्य मिष्काद मिर्काद में लिखा है और जितत नहाजाएक में अएनि खुदात हम्दाली रहमत नहाजा ने लिखाए फर्माया वो मन असलबा फ़ हुवा अरगी फिर फर्माया वो गल्ब मुस्लिमी अरगी इसलमाने के दिल अरब करेगा इसका माना ही होगा है मुसलमान के दिल पर हुकुमत करेगा आखिवानुदा वारु क्या मुसारमाइटों के दिलों पर मैंजमाओद ने हुकुमत नहीं की है ऐए आडे ऐसी हुकूमत ही है शाहिज निजाम ने बादिशात को छोड़ दिया था, शाहिज नेमत ने छोड़ दिया, शाहिज इलवर ने छोड़ दिया, आलि भिल्ला रेओ तुल्ला ये बे अपने इल्म को फुर्वान कर दिया, घ्री बड़े बड़े जल्ड़े अयावह Minahe- China. सबानल्ला बेशक, बात आजिए हैं, आरभ का माना, मुसलमान और मुसलमान का दिल है, ज़ीर अरभ यह नहीं है, चले। अक्सित लोग यह बोलते हैं कि मुझ्यमाउद Salatu Salam पर जब आख अरब गए थे मुझ्यमाउद Salatu Salam जब पाईला शुज़ अरभी लोग क्यों इमान ї लाएं अरभी लोग क्यों इमान ने लाएं अपरी किताब के बताना नहीं है, एक ऐसा हमाला देना है जो कि गेर महिटधी जमाखा इसको तफाना जाता था, मरदूरक उसके किताब की रिवायत आपके सामने लखना है, जोसुने किताब लिखी दिस का पाइमार के से किताब है देखकर हम कह रहे हैं उन्होंने क्या लिखा मेरी माउप लेका लिखते हैं अक्सर अरब के लोग गालिबन 313 लोग अरबी लोगों ने महिदी माउप सेयद मौमद जौन पुरी पर इमान आए उससे लिखा है तो मालम हुआ कि अरब में भी महिदी माउप लिखते हैं पर लोगों ने इमान लाया है अब वो अलग बात है के तारीख मौजूद नहीं है अरे हम सेंसस करने वालों में से नहीं है वहाँ इतने है यहाँ इतने है इनको ढूंडो वो कहा है महिदी यह नहीं करता महिदी तो बस खुदा करता है वाला वो वो बात है है महिदी माउप बताईए हुदा करता है जो कोई भी आया था खुदा की तरफ में आया था किसी ने भी ये नहीं कहा hogy आप मक्हा रहे थे, आपके हाफ़ा है तें नहीं पर किसने लोग दिर्माइ ला नाया ये किसी ने नहीं कहा बलकर कि जो भी आया थीकित करता है और तथिक करता है दीदारे खूदाें से मुश्रफ होता है और दिदारे खुड़ा की तालुप से बाद लोग एतराथ मत करना भी कुल गेर खंते की तक्रीर यूझीब पर मुजूद है दिदारे खुदा इस दुनिया में जायर पोड आलर करका आप देख सकते हैं यूझीब पर वो तक्रीर मुझूध है कि दीदारे खुदा इस दुनिया में जायल है चले मौदू से हपना नहीं है अगली एक और मशूर पिर मुखाल का है कि जब मेरे मौट अलिए सलाम आएंगे मक्का में मक्कात और मुखरमा में तवास करते होंगे लोग उन पर जबर्दस्ती उनके हाथ पकड़कर उन पर इमाल लाएंगे एक लस्कर मक्का और मदिना के दर्मियान मुखा में बेदा में धसा दिया जाएगा ये भी मशूर इखताव है लोग पूछते हैं हमसे कि आपके सेयद मौमाल जौनपूरी में दियमोंद अले सलातु सलाम के जमाने में ऐसा कहा हुआ हदीस अभुतावुत की है वालिम नमबर तीर और सो तरसी हदीस नमबर है उँ हदीस बड़ी तबील है उसका महासी ये है कि लोग ये कहते है कि जब महदी आएगा और मका में होगा तो एक लशकर मदीने से मका की तरफ आएगा रासे में मुगाम-बेदा में जमीन में धस जाएगा उलमा आयमा से दरखास है जरा इस खदीस में अरभी मतन में अलमधी तो बताएं कुम सी अधीस को कहा ले जाकर जोड रहे हो अधीस में अलमहदी का लफ़ ही नहीं है पुरी अधीस अरभी में अगर चाहे तो आपका लागर देख सकते हैं अधीस में लफ़ अलमहदी नहीं है जहां कहीम रसुल ला सल्द लाह उल्य सलम ने माइदी माओ जल सलात उलाम के मताले अरुछाद भर्माया है अर जगाफर माइदी कमामिाहे झाल